नमस्कार किसान साथियों, मैं देवेंद्र सिंह पवार आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel only farming में। साथियों, जैसा हमने पुराने वीडियो के अंदर आपको बताया है कि हमें सोयाबीन के लिए किस तरीके से खेत की तैयारी करनी चाहिए, किस तरीके से हमें सोयाबीन के जो बीज है उसका चयन करना चाहिए और उसके अलावा खाद प्रबंधन के बारे में हमने पुराने वीडियो में बात की है। आज हम बात करेंगे हमने कि कैसे हमें खरपतवार नियंत्रण, किस तरीके से हमें कीट और रोग नियंत्रण करना चाहिए, उसके बारे में आज हम हमारे कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर श्याम सिंह जी सारंगदेवोत साहब से मिलेंगे। साथियों, जितने भी हमारे किसान भाइयों के जो कुछ प्रश्न आए हैं वो प्रश्न आज हम पूछेंगे हमारे कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर श्याम सिंह जी सारंगदेवोत जी से। तो साथियों, अब आपको मैं ले चलता हूँ हमारे कृषि वैज्ञानिक श्री श्याम सिंह जी सारंगदेवोत साहब के पास में।
खरपतवार नियंत्रण की। खरपतवार नियंत्रण जो है अगर समय पे नहीं किया तो बहुत बड़ा नुकसान किसान भाई को उठाना पड़ सकता है। और इसके लिए जो मार्केट में है तीन प्रकार के खरपतवारनाशी उपलब्ध हैं। जो पहला जो खरपतवारनाशी का जो ग्रुप है वो है जिसको बोलते हैं बुआई के पूर्व इस्तेमाल करना। दूसरा ग्रुप जो होता है वो बुआई के तुरंत बाद इस्तेमाल करना। और तीसरा ग्रुप होता है उगने के बाद प्रयोग करना है। तो किसान भाइयों से मेरा आग्रह है कि यदि खेत में नमी न हो या नमी की उपलब्धता न हो तो जो प्री प्लांट इनकॉर्पोरेशन वाला जो मैंने बताया है उसका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। नमी ही होगा तभी वो काम करेगा। तो सबसे ज़्यादा बढ़िया है कि आप बुआई के तुरंत बाद वाले जो हैं उसका इस्तेमाल करें, जिसमें जो है डाइक्लोसुलम के नाम से, जिसकी 26 ग्राम मात्रा प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको इस्तेमाल करनी होती है। यदि आपने ये नहीं किया है तो आप 10 से 12 दिन पर क्लोरीमुरान जो आती है इथाइल, उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं छत्तीस ग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से। और यदि आप इसके बाद भी वो भी चूक जाते हैं तो जो 15 से 20 दिन के बीच में इस्तेमाल किया करने वाले जो खरपतवार चाहिए उसमें आपका यूजालाफा इथाइल, उसकी एक लीटर मात्रा प्रति हेक्टेयर के हिसाब से, या इमिजाथाफर करके दवा आती है उसका एक लीटर मात्रा प्रति हेक्टेयर के हिसाब से अपन इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत सारे जो रेडीमिक्स भी आ रहे हैं जिसमें इमिजाथाफर प्लस इमिजामोक्स आ रहा है, उसकी सौ ग्राम मात्रा प्रति हेक्टेयर के हिसाब से अपन इस्तेमाल करके और अच्छी पैदावार अपन ले सकते हैं, यानी खरपतवार को नियंत्रित कर सकते हैं। यदि किसान भाइयों को लगता है कि मुझे कुल्पा चलाना है तो कुल्पा चलाने के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा है कि जड़ों को हवा मिलेगी, जो उसके अंदर जो बैक्टीरिया बैठा है, जीवाणु है, उसको हवा मिलेगी और वायु का संचार अच्छा होगा तो निश्चित तौर पर जड़ की अच्छी वृद्धि होगी और उसका उत्पादन जो है बढ़ाने में वो सहयोग वो करेगा। दूसरा, खरपतवार नियंत्रित होगा। और तीसरा जो फ़ायदा होगा वो है कि आपके अगर बीच में पानी की कमी पड़ती है तो उस पानी को भी हम बचा सक-, सकते हैं, यानी जल संरक्षण का भी काम वो कुल्पा चलाने से होता है। परंतु मेरा किसान भाइयों से निवेदन है कि फूल आने के बाद कभी भी कुल्पा ना चलाएं और ये काम जो है अपन को लगभग 30-35 दिन से पहले पूर्व पूर्व कुल्पा चलाने का भी कर देना चाहिए, या 30 दिन से पूर्व करके अपन को कंप्लीट कर देना चाहिए। उसके बाद चलाना उसमें थोड़ा हानिकारक होता है क्योंकि फूलों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है।
इस प्रकार से अपन इसको कर सकते हैं। उसके बाद में बात आती है मुख्य रूप से कीट और व्याधि की। और कीट और व्याधि में अगर बात करें तो सबसे पहले जो शुरुआत होती है कीड़े की, और वो कीड़े का नाम है स्टेम फ्लाई। वो कीड़ा जो है छः से सात दिन की अवस्था में ही उसमें जो है सोयाबीन में नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है। दूसरे नंबर पर जो कीड़ा आता है वो रहता है गडल बीटल, जो मुख्य कीड़ा है। बाकी सेमी लूपर जो है जिसको अपन अर्धकुंडल इल्ली भी बोलते हैं, उसका भी प्रकोप होता है। और फली वाली अवस्था में जो है मुख्य रूप से यहाँ पर मालवा क्षेत्र में चने की इल्ली का भी प्रकोप होता है। अगर इन कीटों का नियंत्रण अपन को करना है, पर सबसे पहले ध्यान रखें, किसान भाई खेत पर जाएं, निगरानी करें, अगर कीट है तो तुरंत जो डिसीजन लें और उसमें कीटनाशक का छिड़काव करें। अब कौन से कीटनाशक का छिड़काव करना है, बाज़ार में बहुत सारे कीटनाशक उपलब्ध हैं, परंतु मैं तो किसान भाइयों से आग्रह करूंगा कि वो अनुशंसित कीटनाशकों का ही उपयोग करें। और सोयाबीन अनुसंधान केंद्र के जो कीटनाशक जो अनुशंसित हैं उसमें एंट्रानिलिप्रोल, इंडोक्साकार्ब, लैम्डा साइलोथ्रिन, जो इसी तरह से फ्लूमेंडामाइड, मैंने जो ये तीन चार दवाएं बताई है, इसमें किसी भी कीटनाशक का लेकर के 500 लीटर पानी मिला करके छिड़काव करने पर आपको वांछित लाभ मिलेगा। उसके बाद में आती है बीमारियों की बात। बहुत सारी बीमारियां जो हैं अब अपने क्षेत्र में दिखाई देने लगी हैं, क्योंकि अपन बरसों से सोयाबीन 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 लगाते जा रहे हैं। तो अगर आपको कुछ बीमारी के लक्षण खेत में दिखाई देते हैं तो अपन एक हेक्साकोनाजोल जो नाम की जो दवा आती है उसकी लगभग 800 से 1 लीटर मात्रा, 800 एम एल से 1 लीटर मात्रा प्रति हेक्टर के मान से अपन छिड़काव करेंगे तो काफ़ी रोगों में आपको कमी दिखाई देगी और काफ़ी अच्छा उत्पादन आपको मिलेगा। अब बात आती है कि किसान भाई कटाई कब करें, कैसे करें। किसान भाई जब पूरी जब पत्तियां झड़ जाती हैं उसके बाद में कटाई करता है और काफ़ी जो मात्रा में सोयाबीन को खेत में बिखेर के आ जाता है, यानी सेटरिंग प्रॉब्लम होती है। तो किसान भाई पिचहत्तर प्रतिशत उसमें यदि वो मैच्योरिटी पे है, यानी पत्तियां पीले पड़ने लग गई है और आपकी जो फलियां जो हैं वो पूरा कलर उसने भूरा कलर ले लिया है, तो किसान भाई उस समय सोयाबीन की कटाई कर सकते हैं। और कटाई करने के बाद में वो चार पाँच दिन खेत में उसकी धूप लगाएं और उसके बाद उसको हार्वेस्टिंग, उसका थ्रेसिंग करें और उसका घर पे लाकर भंडारण करें।
आपने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन हमारे किसान साथियों को दी है, लेकिन उसके अलावा हमारे कुछ क्वेश्चंस हैं, मैं चाहूँगा कि वो हमारे किसान भाई उनका आंसर्स भी हम आपसे जानना चाहेंगे। सबसे पहले मैं जानना चाहता हूँ कि जो आज के समय में जो खरपतवार के साथ में बहुत सारे कीट प्रबंधन के लिए भी दवाई को साथ में मिक्स करके इस्तेमाल करते हैं, तो आपके अनुसार वो कहाँ तक सही है और क्या होना चाहिए?
देखिए, खरपतवारनाशी और कीटनाशक की जहाँ मिला करके स्प्रे करने की जहाँ बात है, तो मेरा किसान भाइयों से ये आग्रह है कि खेत में जाएं, पहले निगरानी करें कि वास्तव में वहाँ पर कीट उपलब्ध है या नहीं, क्योंकि खरपतवार नाशी का इस्तेमाल करने का जो समय है मैंने बताया वो फिक्स है, आया था वो पोस्ट इमरजेंसी में पंद्रह से बीस दिन है।
वो भी अपन इमिजा थापर है, इमिजा थापर प्लस इमिजा मोक्स वाले जो खरपतवारनाशी उनका इस्तेमाल करने का है। उस समय अगर कीड़ा उपलब्ध खेत में नहीं है तो खरपत कीटनाशक को मिलाने की ज़रूरत ही नहीं है। और अपन विजुअल भी देख करके बहुत सारे जो खरपतवारनाशी और कीटनाशक का जो अगर संगतता देखें तो वो अगर उसका गोल नहीं फट रहा है तो मिल सकता है। अगर आपने वहाँ पर दो अगर एक लीटर पानी में उनकी अनुशंसा अनुशंसित मात्रा को डाला और थोड़ी देर के लिए आपने रख लिया और रखने के बाद आप देखेंगे कि उसके जो लेयर्स है, यानी उसके गोल के जो आप देखेंगे उसके जो स्तर है वो अलग अलग हो जाएंगे, यानी आपका दही फट जाता है या दूध फट जाता है, उस तरह से आपको अलग अलग दिखाई देंगे। इसका मतलब वो दोनों साथ नहीं मिल सकते और नहीं मिल सकते तो फिर उसको साथ मिला करके स्प्रे नहीं करना चाहिए। वो कोशिश करें कि टैंक मिक्स को अवॉइड करें, उसको आप वो करें। अगर रेडी मिक्स कुछ आ रहा है तो आप उसका इस्तेमाल ज़रूर करें, परंतु खरपतवारनाशी और कीटनाशक की जहाँ बात है, अगर कीड़े की उपस्थिति है तो ज़रूर आप इसका इस्तेमाल कर सकते
अधिकतर हम देखते हैं हमारे इस क्षेत्र के अंदर कि किसान भाई जो खाद जो रहता है, देसी खाद, गोबर खाद, ये इसका इस्तेमाल या अप्रैल या मई के फर्स्ट में, तो उस टाइम में जो टेम्परेचर जो रहता है वो बहुत ज़्यादा रहता है, तो क्या वो सही है या अगर वो नहीं है तो उसका सही तरीका क्या हो सकता है?
हैं। जो देसी खादों की जो इस्तेमाल किसान भाई जो करते हैं, जो वास्तविकता है वो यही है कि वो जब भी खाली समय होता है तब अपने घर में जो गड्ढा बना रखा है वहाँ से उठा करके और खेत में ढेर लगा देते हैं। और बहुत सी बार देखा जाता है कि छोटे छोटे ढेर जो है हाइड्रोलिक ट्रॉली उपलब्ध हैं तो वो धीरे धीरे छोटे छोटे ढेर करके खेत में छोड़ देते हैं और पंद्रह बीस दिन महीना भर ध्यान नहीं देते हैं। मेरा किसान भाई से आग्रह है कि अगर ऐसा करेंगे तो उसमें जो उपलब्ध पोषक तत्व हैं उसकी मात्रा का उसमें ज़रूर उसमें नुकसान होगा। तो तुरंत उसको बिखेरें और बिखेरने के बाद उसमें कल्टीवेटर चलाएं या पाटा चलाएं, जैसा भी हो उसको वो मिट्टी में मिलाने का काम करें तो उसका जो है पूरा फ़ायदा किसान भाई को मिलेगा। परंतु ज़्यादा समय पूर्व में भी न करें ये काम, बोने के या मानसून आगमन के पंद्रह से बीस दिन पूर्व करके और उसको मिट्टी में मिला दें ताकि आपको पूरा उसका फ़ायदा मिले।
इसके अंदर अगर जैसे किसी के पास में कम गोबर की खाद है तो उसके अंदर जीवामृत या जो अभी आज के समय में वेस्ट डिकम्पोजर जो प्रचलन में भी है, तो क्या इनका इस्तेमाल करके वो कुछ कम कम मात्रा में भी इस्तेमाल कर सकता है उनका?
ऐसे तो बहुत सारे तरीके हैं जिनका अपन इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे वेस्ट डिकम्पोजर है, वर्मी कंपोस्ट है, वर्मी वाश है, इनका इस्तेमाल किसान भाई कर सकते हैं। आजकल जो है गेहूं काट करके सीधी उसमें आग लगा लेते हैं, जो पर्यावरण के लिए भी हानिकारक है। तो किसान भाई उसको डिकम्पोज करें। अब खेत में किस प्रकार डिकम्पोज करें, जैसे आप देख रहे हैं कि प्री मानसून आता है या मानसून की बरसात आने से पूर्व जो हल्की फुल्की बरसात होती है, उस समय वेस्ट डिकम्पोजर जो पहले से तैयार करके रखे और उसका खेत में आप स्प्रे कर कर दें तो वो जो जितना भी आपका जो रेजिड्यू पड़ा हुआ है या फसल अवशेष पड़ा हुआ है वो तुरंत जो है अपघटित हो जाएगा और वो खाद के रूप में आपके फसल को काम देगा। और आपके जो और समस्याएं जो आप सोच रहे हो सब कुल्पा चलाएंगे तब वो आड़े आएगा या वो ही कर रहे हैं तब वो दिक्कत करेगा, तो ये सी दिक्कत नहीं आएगी आपके, वो जो है डिकम्पोज होकर के पूरा का पूरा खाद में कन्वर्ट हो जाएगा। यदि आपके पास में घर का बीज उपलब्ध है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रमाणित बीज को आप तीन साल तक बेहिचक बो सकते हैं, है ना। बस उसको बीजोपचार करिए, सही अनुशंसित मात्रा में खादों का इस्तेमाल करिए और ये सब करने के बाद अगर अपन खरपतवार का समय पर नियंत्रित करिए, समय पे कीट का नियंत्रण करिए, तो आपका अच्छा उत्पादन आपको ज़रूर मिलेगा। वो आमदनी दुगुनी तभी हो पाएगी जब अपन लागत को कम करेंगे। और लागत को कम करने का एक तरीका है कि बीज जो है वो अपन खुद बनाना सीखें और अपने घर का बीज को इस्तेमाल करें और कोशिश करें कि अगर अपन को बीज को बदलना है तो आप तीन साल में बीज को बदलें। और इसके लिए बदलने के लिए मैं कहना चाहूँगा कि अगर दस किलो भी सोयाबीन का बीज अगर प्रत्येक वर्ष खरीद के लाते हैं नई वैरायटी का, या आपका प्रमाणित बीज जो भी आप वैरायटी बोना चाह रहे हैं, तो उस बीज को आप मल्टीप्लाई करके आपके खेत में बोने के लिए आप सफिशिएंट बीज को पैदा कर सकते हैं। तो आप नई वैरायटी के पीछे न भागते हुए इस बार जो है आपके पास में जो बीज है उसको आप अंकुरण जांच करके उसको बोने के काम में लें। और अगर कोई खेत से संबंधित कोई समस्या आती है तो आप मेरे से भी संपर्क कर सकते हैं। आ, मेरा नाम डॉक्टर श्याम सिंह सारंगदेवोत है। मेरे मोबाइल नंबर है nine four two four five three zero seven two five, चौरानवे चौबीस तिरपन जीरो सात सौ पच्चीस। धन्यवाद।
धन्यवाद हुकुम। और किसान साथियों से मैं कहना चाहूँगा, वैसे आपके जो पूरी डिटेल्स जो है नंबर्स और ये सभी मैं आपके हमारे इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं डाल दूँगा, आप वहाँ से भी आप ले सकते हैं। और किसान साथियों, जैसा कि आज आपने पूरी डिटेल में सारे इन्फॉर्मेशन दिए और आपसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हमारे तक पहुँचे थे soyabean ki kheti के, वो भी हमने पूछे। और तो किसान साथियों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अधिक से अधिक किसान भाइयों तक पहुँचाए कि ताकि वो भी इसकी पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा ले सके और इसका अधिक से अधिक मुनाफा हमारे किसान भाइयों को। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।